Welcome back to Shah Knowledge Bank YouTube channel. स्वागत है आपका एक बार फिर से Shah Knowledge Bank YouTube channel पर। आज हम लोग इस वीडियो सेशन में डिस्कस करेंगे आपकी famous personalities of Jammu and Kashmir. आपके सिलेबस के GK with special reference to Jammu and Kashmir का ये एक इंपॉर्टेंट हिस्सा है। इसमें से आपको एक इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज एग्जाम में देखने को मिलता है। GK with special reference to Jammu and Kashmir की जो प्लेलिस्ट है वो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। मोस्ट ऑफ द टॉपिक हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, वो भी आप लोग जाके एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। आज हम लोग जम्मू एंड कश्मीर के almost thirty to forty important famous personalities के बारे में इन डिटेल डेप्थ में डिस्कशन करेंगे। उसके बाद हम लोग Exam-Oriented MCQ's देखेंगे भाई, ठीक है। तो जितने भी जेकेएसएसबी और जेकेपीएससी के एस्पिरेंट हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है और कांस्टेबल वाले स्टूडेंट्स के लिए तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि भाई आपका तो एग्जाम अभी नियर है, एक दिसंबर को आपका एग्जाम कंडक्ट होने वाला है। चैनल पर नए हो तो भाई सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। बाकी इस वीडियो सेशन की पीडीएफ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे Telegram चैनल पे मिल जाएगी, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं रिवीजन पर्पस के लिए, ठीक है। बाकी हमारा एक्स अकाउंट और Instagram हैंडल आप ज्वाइन कर सकते हैं डेली करंट अफेयर्स के लिए। और कोई भी आपको इश्यू हो, कोई क्यूरी हो रिलेटेड ऑफलाइन बैच या फिर स्टडी मटेरियल के रिलेटेड, तो आप डायरेक्टली हमें इस ईमेल आईडी पे मेल कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन, ठीक है। पहले देख लेते हैं हमारी कुछ इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज, then last में हम लोग डिस्कस करेंगे आपके आ, कुछ most important and exam oriented MCQs, ठीक है भाई। देखिए पहला इंपॉर्टेंट जो आपके पास बंदा है वो है भाई आपके पास कल्हाना। ये कल्हाना कौन है? आपने हिस्ट्री पढ़ ली, आ, बिल्कुल सर, हमने history in detail Jammu and Kashmir की हिस्ट्री माइंड मैप के थ्रू करवाई हुई है। अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ी तो जाके प्लेलिस्ट में जाके आप उसको भी चेकआउट कर लीजिएगा। कल्हाना जी ने अपनी बुक लिखी थी, कौन सी? राज तरंगनी। क्लियर है। हमारी जम्मू एंड कश्मीर का जो इतिहास है, जो हिस्ट्री है, हम लोगों ने यहाँ से मैक्सिमम बोरो करा हुआ है, ठीक है भाई साहब। ये फेमस ऑथर हैं ट्वेल्थ सेंचुरी के, कल्हाना नाम आपको याद रखना है। नेक्स्ट आगे आपके पास भाई साहब कौन? That is हब्बा खातून। अब हब्बा खातून जी कौन है भाई साहब? इनको हम लोग क्या कहते हैं? That is yes Habba Khatoon, nightingale of Kashmir. Habba Khatoon को क्या कहते हैं हम लोग? Yes, nightingale of Kashmir. और ये जो हैं आपको फेमस पोइटस देखने को मिलते हैं कौन सी सेंचुरी की भाई? सिक्सटीन्थ सेंचुरी की। क्लियर, याद रखना है। इनका रियल नेम क्या था? याद रखना है आपने, जू। ओके, इनका रियल नेम था जू, जिसका मीनिंग होता है आपके पास मून। ओके, याद रखना है, ये आपने इंपॉर्टेंट है भाई। क्लियर। इन्होंने भाई साहब शादी किससे की थी? याद रखना है, यूसुफ शाह चक, ठीक है भाई साहब। उसके बाद ये थ्रोन पे आती हैं, कश्मीर को रूल करती हैं, और उसके बाद इनका नाम पड़ता है क्या? हब्बा खातून। पहले इनका नाम क्या था? जू, ठीक है। ओरिजिनल नेम इनका क्या था? जू। हब्बा खातून जी ने ही कश्मीर में एल ओ एल जो है वर्ड को इंट्रोड्यूस करा था। लॉल का मतलब आपको पता है भाई साहब। ओके, तो ये आ, कश्मीरी पोइट पोइट हैं, क्लियर, याद रखना है आपने। आ, तो बाकी तो इनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं, ये इंपॉर्टेंट था, ये आपको मैंने बता दिया है सर, क्लियर। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट हमारे पास आ जाते हैं भाई पंडित शिव कुमार शर्मा जी, ठीक है। पंडित शिव कुमार शर्मा जी ये कौन है सर? हमारे पास इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है भाई, ये फेमस संतूर प्लेयर हैं, क्लियर। हमारे जम्मू एंड कश्मीर के फेमस संतूर प्लेयर हैं, जो हमारा एक इंडियन क्लासिकल म्यूजिक में काउंट होता है, ठीक है। संतूर है जो आ, ये वो साज बजा बजाते हैं संतूर के। ये आ, पैदा कब हुए थे? 1938 में। कहाँ हुए थे? जम्मू में हुए थे। अब ये तो नॉर्मल चीज़ थी, इंपॉर्टेंट अवार्ड्स आपको याद रखने हैं पंडित शिव कुमार शर्मा जी के। इनको संगीत नाटक अकादमी अवार्ड 1986 में मिल रखा है, पद्मश्री अवार्ड इनको 1991 में मिल रखा है, पद्म भूषण इनको 2001 में मिल रखा है। याद रखना है आपने रिगार्डिंग पंडित शिव कुमार शर्मा जी, ओके। चलिए आए नेक्स्ट क्वेश्चन पे भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं भाई, नेक्स्ट पर्सनैलिटी हमारी है प्रेमनाथ डोगरा, जिनको शहर डुग्गर भी कहा जाता है। इनको पंडित जी नाम से बुलाया जाता है, याद रखिएगा। ये प्रेसिडेंट थे भारतीय जना संघ, जो 1955 में ये रह चुके हैं प्रेसिडेंट किसके? बीजेएस, दैट इज भारतीय जना संघ के, प्रेमनाथ डोगरा जी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे हमारे पास रामनाथ शास्त्री। रामनाथ शास्त्री को फादर ऑफ डोगरी भी कहा जाता है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज हैं, फादर ऑफ डोगरी, ठीक है। इन्होंने भी साहित्य अकादमी अवार्ड 1977 में जीता, बदनामी दी चान पद्मश्री 1990 में जीता, साहित्य अकादमी फेलोशिप 2001 में इन्होंने जीता। साहित्य अकादमी अवार्ड इन्होंने किसके लिए जीता था? बदनामी दी चान, ओके, याद रखना, ये आपने याद रखना है रिगार्डिंग रामनाथ शास्त्री जी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है हमारे पास पद्मा सचदेवा। पद्मा सचदेवा ये पहली महिला पोइट हैं डोगरी लैंग्वेज की, ठीक है। इन्होंने डोगरी लैंग्वेज में पोइट्री शुरू करी थी, ये पहली वो महिला है, याद रखिएगा, पद्मा सचदेवा जी, ठीक है। इनको अवार्ड कौन कौन सा मिला है भाई? साहित्य अकादमी अवार्ड 1971 में, किसके लिए? मेरी कविता मेरे गीत, ओके, याद रखिएगा, मेरी कविता मेरे गीत। पद्मश्री इनको मिला 2001 में, कबीर सम्मान फॉर पोइट्री 2007-8 में इनको मिला है। ये हैं आपकी Padma Sachdeva ji, important personality of Jammu and Kashmir. Next important one is doctor Karan Singh. ये महाराजा हरि सिंह जी के बेटे हैं, ठीक है। लास्ट सदर रियासत हैं जम्मू एंड कश्मीर के, फर्स्ट गवर्नर हैं जम्मू एंड कश्मीर के, इंडियन पॉलिटिशियन है ये, फिलेंथ्रोपिस्ट हैं और पोइट भी हैं भाई साहब। पद्म विभूषण से भी नवाजे जा चुके हैं ये 2005 में, क्लियर है, 2005 में पद्म विभूषण से भी नवाजे जा चुके हैं। Next one is Mehr Chand Mahajan. इनका नाम तो हर एक ने सुना होगा और इनके बारे में भी I hope so सभी को पता होगा।
ये कौन है भाई साहब? Mehr Chand Mahajan ji, prime minister of state of Jammu and Kashmir, कब से कब तक? 1947 से लेके 1948 तक। ये third chief justice of Supreme Court of India भी रह चुके हैं मेहर चंद महाजन जी। क्लियर, याद रखिएगा पहले प्राइम मिनिस्टर कौन थे हमारे? मेहर चंद महाजन जी। ठीक है, justice T S Thakur forty third chief justice of India रह चुके हैं, जम्मू एंड कश्मीर के हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। बशारत पीर, यस, हैदर मूवी आप लोगों ने देखी होगी, उसकी स्क्रिप्ट जो लिखी थी वो बशारत पीर साहब ने लिखी थी। ये एक जर्नलिस्ट हैं, ये एक ऑथर भी हैं, ये एक पॉलिटिकल कमेंटेटर भी हैं। ठीक है, चलिए बशारत पीर साहब के बाद बात कर लेते हैं हम Sheikh Abdullah जी की। ठीक है, Sheikh Abdullah शेर कश्मीर कहा जाता है इनको, फर्स्ट इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर हैं जम्मू एंड कश्मीर के। ठीक है भाई साहब, जब जम्मू एंड कश्मीर इंडिया में मिल गया था उसके बाद जब पीएम को इलेक्ट करके चुना गया था तो वो कौन थे पहले? ये थे आपके Sheikh Abdullah जी। इन्होंने all Jammu and Kashmir Muslim conference found करी थी कब? 1932 में, याद रखिएगा। ओके, 1932 में इन्होंने all Jammu and Kashmir Muslim conference को फाउंड करा। लेटर उसी का नाम एनसी, दैट इज जो आजकल आप देखते हैं National Conference, ये इन्होंने 1939 में जाके नाम चेंज करके Jammu and Kashmir National Conference कर दिया। क्लियर है Sheikh Abdullah जी। चलिए अब चलते हैं आगे। बख्शी गुलाम मोहम्मद, ठीक है भाई साहब, मॉडर्न कश्मीर के आर्किटेक्ट कहा जाता है इनको, मॉडर्न कश्मीर। ये डिप्टी प्राइम मिनिस्टर रह चुके थे कब से कब तक भाई? 1947 से 53 तक। ठीक है, PM of J and K state after Sheikh Abdullah रह चुके हैं ये भाई साहब 53 से 64 तक। ठीक है, याद रखिएगा। डिप्टी पीएम कब से कब तक हैं? 47 से 53 तक हैं। Prime minister of Jammu and Kashmir state भी रह चुके हैं 53 से 64 तक, 64 के बाद हटा दिए गए थे। क्लियर। चलिए मुफ्ती मोहम्मद सईद, ओके, मुफ्ती मोहम्मद सईद जो आपको पता है महबूबा मुफ्ती के फादर जी हैं ये। ये पहले मुस्लिम होम मिनिस्टर थे इंडिया के। ये पीडीपी पार्टी के फाउंडर हैं जी, पीपल डेमोक्रेटिक पार्टी। ठीक है, जूनो जूनो, क्लियर। ये काफ़ी वायरल हुआ था पीडीपी की जो इनकी बेटी है इल्तिजा मुफ्ती। ठीक है, तो जूनो जूनो हो गया इनका भी इलेक्शन के बाद, तो चलिए खैर छोड़िए इस बात को। नेक्स्ट, ये भाई साहब हमारे दो बार सीएम रह चुके हैं जम्मू एंड कश्मीर के, मुफ्ती मोहम्मद सईद जी थे। ये आपके famous personality of Jammu and Kashmir. Clear. चलिए नेक्स्ट आ जाते हैं हमारे पास एम के रैना, या जिनको आप महाराज कृष्णन रैना भी बोल सकते हैं। ठीक है भाई साहब, ये डायरेक्टर हैं और थिएटर एक्टर हैं आपके एम के रैना जी। इन्होंने भी काफ़ी अच्छा काम किया है और इनको भी काफ़ी अवार्ड से नवाजा गया है। 1980 में इन्हें संस्कृति सम्मान से नवाजा गया। 1981 में इन्हें साहित्य कला परिषद अवार्ड से नवाजा गया। 1995 में अगेन इनको संगीत नाटक अकादमी अवार्ड से नवाजा गया। ये थे आपके एम के रैना जी। ओके, चलिए next important one is Anupam Kher. Anupam Kher ji important personality है भाई, आपको पता ही है, पॉपुलर बॉलीवुड एक्टर हैं ये, ठीक है। तो इनकी एक अभी बड़ी ही प्यारी मूवी आई है, ठीक है, दैट इज सिग्नेचर. ओके, अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो मैं रिकमेंड करूंगा एक बार जाके देख लीजिएगा, आपको लाइफ के बारे में पता चल जाएगा। सिग्नेचर मूवी जो जी फाइव पे अवेलेबल है, ठीक है। तो ये एक एक्टर हैं, बॉलीवुड के एक्टर हैं, लोकसभा के एमपी भी हैं और इन्होंने भी पद्मश्री जीता 2004 में, पद्म भूषण जीता 2016 में, ठीक है। ये कश्मीरी पंडित हैं भाई। मुल्क राज सारफ, ओके, मुल्क राज सारफ कौन है? ये इंडियन जर्नलिस्ट हैं और राइटर हैं। ये ऑथर किसके रह चुके हैं भाई साहब? शेरे दुग्गर लाला हंसराज महाजन जीवन कथा के, ठीक है। फर्स्ट ऑटोबायोग्राफी जो डोगरी लैंग्वेज में लिखी गई किसके द्वारा? मुल्क राज सारफ जी के द्वारा। क्या है भाई? शेरे डुग्गर लाला हंसराज महाजन जीवन कथा, ठीक है। अवार्ड इनको मिला है पद्मश्री। कब मिला सर? दैट इज 1976, ठीक है। चलो अब चलते हैं आगे। परवेज रसूल जरगर, ठीक है भाई साहब, ये पहले इंडियन क्रिकेटर हैं, फर्स्ट प्लेयर हैं जम्मू एंड कश्मीर के जो आईपीएल में गए थे, ठीक है। इनको भाईजान ऑफ बिजबिहारा भी कहा जाता है। इंडियन क्रिकेटर हैं ये, ऑलराउंडर हैं आपके, ठीक है। Captain of Jammu and Kashmir cricket के टीम के हैं। ये पहले प्लेयर हैं जो जम्मू एंड कश्मीर में आईपीएल कॉन्ट्रैक्ट जीत के आए थे, ठीक है भाई साहब। चलिए आए अगले बंदे पर भाई साहब, दैट इज विजयेंद्र नाथ कोल। विजयेंद्र नाथ कोल कौन है? ये हमारे टेंथ कैग हैं, ठीक है। कैग कौन होता है भाई अपना? Controller and auditor general of India, ठीक है। पॉलिटी रिवाइज कर लीजिएगा जाके, कैग के बारे में पढ़ लीजिएगा, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है या नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, कौन से आर्टिकल में आता है, सब जाके एक बार रिवाइज कर लो भाई, क्लियर। चलो, इन्होंने भी अवार्ड जीता कौन सा? पद्म भूषण, कब? 2004 में, विजयेंद्र नाथ कोल साहब, ठीक है। आदर्श सेन आनंद, ठीक है, ये twenty ninth chief justice of India रह चुके हैं, longest service serving chief justice of India है ये। इनको शिरोमणि अवार्ड 2002 में दिया गया, पद्म विभूषण से भी ये नवाजे गए 2008 में। क्लियर सर? चलिए अब चलते हैं भाई हमारे क्वेश्चंस के ऊपर। चलो पहला क्वेश्चन मुझे बताइए भाई साहब, who is known as the nightingale of Kashmir? Yes quickly, अभी हम लोग इसके ये इनके बारे में अभी पढ़ के आ चुके हैं। Who is known as nightingale of Kashmir? Yes जल्दी। हब्बा खातून, ओके आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, हब्बा खातून, जिनका असली नाम क्या था? जू। ओके याद रखिएगा, किससे इनकी शादी हुई? यूसुफ शाह चक से। क्लियर, याद रखिएगा ये। फिर उन्होंने कश्मीर पे रूल करा, जिसके बाद इनका नाम क्या हो गया? हब्बा खातून। क्लियर है भाई साहब, हब्बा खातून। क्लियर। चलो आए अगले सवाल पर भाई।
नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन देखिए, who has been conferred with Saraswati Samman in 2015 for her autobiography Chit Chete in Dogri language. Yes, इनकी ऑटोबायोग्राफी के लिए, जिनकी ऑटोबायोग्राफी का नाम है चित चेटे, ठीक है, सरस्वती सम्मान मिला इनको 2015 में। ये कौन है भाई साहब? यस, हब्बा खातून है, लालेश्वरी है, या फिर क्वीन दिदा है, या पद्मा सचदेवा है। यस, तो भाई साहब ये कौन है आपके पास? अभी हम लोगों ने इनके बारे में बात करी, तो ये कौन आ जाते हैं आपके पास? Yes, it's option D, that is Padma Sachdeva. Padma Sachdeva ये पोइट हैं, ओके, पद्मा सचदेवा जी, ओके, ये एक इंपॉर्टेंट पोइट हैं, नॉवेलिस्ट हैं, जो मॉडर्न वुमेन पोइट हैं, डोगरी लैंग्वेज की पहली महिला हैं जो डोगरी में इन्होंने लिखना शुरू किया था। साहित्य अकादमी अवार्ड जो इनकी फर्स्ट कलेक्शन थी, आ, मेरी कविता मेरे गीत, उसके लिए मिला गया था, ठीक है। आ, और उसके बाद सरस्वती सम्मान इनको 2015 में दिया गया। क्लियर, किसके लिए दिया गया भाई साहब? चित्त चेते, जो इनकी डोगरी लैंग्वेज में ऑटोबायोग्राफी थी उनके लिए, ठीक है। तो इनको पद्मश्री भी मिल चुका है, ठीक है, जो फोर्थ हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, कब मिला? 2001 में, ठीक है भाई साहब। कबीर सम्मान भी इनको मिल चुका है, किसने दिया था कबीर सम्मान इनको? Government of Madhya Pradesh. Clear, government of Madhya Pradesh हो गया। चलिए मूव टू नेक्स्ट क्वेश्चन भाई साहब। एक्सप्लेनेशन आपको पीडीएफ में मिल जाएगी, वहां से आप इसको डाउनलोड करके रिवाइज कर सकते हैं। Who is known as Akbar of Kashmir? Akbar of Kashmir किसको कहा जाता है? ललित आदित्य मुक्तापीड, नंद ऋषि, जैनुला आबेदीन, सुल्तान सिकंदर। यस, बोलिए। Yes, it's Zainul Abidin, option C हो जाएगा आपका correct answer. Akbar of Kashmir इनको कहा जाता है और बडशाह भी इनको कहा जाता है। ओके, बडशाह, ओके, बडशाह, ओके, बडशाह क्या क्या मतलब होता है? दैट इज ग्रेट सुल्तान या फिर ग्रेट रूलर, तो जिसको आप लोग अकबर ऑफ कश्मीर कह सकते हैं। इनके पीरियड को आप लोग गोल्डन एज ऑफ कश्मीर कहते हैं, याद रखिएगा, ठीक है, golden age, golden age of Kashmir कहा जाता है। और यही हैं जिन्होंने वीविंग की आर्ट, पेपर मेकिंग की आर्ट, बुक बाइंडिंग की टेक्निक्स, ठीक है, समरकंद से इन्होंने कॉपी करके इंडिया में लाया था, बोरो करके इंडिया में लाया था। कहां से? समरकंद से लाया था इन्होंने इंडिया में। किसने? जैनुल आबेदीन जी ने। इन्होंने जजिया जो था वो भी एबॉलिश कर दिया था, जजिया जो टैक्स लगता था वो भी इन्होंने एबॉलिश कर दिया था। इनकी बायोग्राफीज थी जो आपको याद रखना है। एक थी जैन, जैन परक्षा, ओके, जैन परक्षा, ये किसने लिखी है भाई, आपको ये याद रखना है। योध भट्टा, ओके, योध भट्टा, योध भट्टा ने इनकी ऑटोबायोग्राफी लिखी थी जैन परक्षा। ओके, जैन परक्षा, ठीक है भाई साहब। इन्होंने ही, जैनुल आबिदीन ने ही जो था आपका नौ शहर, ओके, नौ शहर फाउंड करा था, नौ शहर जिसको आज की डेट में आप लोग श्रीनगर नाम से जानते हैं, नौ शहर। क्लियर है भाई साहब। इन्होंने ही जैनापुर, जैनाकोट, जैनागीर जो है फाउंड किया था। इन्होंने आर्टिफिशियल आइलैंड भी फाउंड करा था जो आपके वुलर लेक के ऊपर जैना लैंक आपको देखने को मिलता है। तो ये थे आपके जैनुल आबिदीन जिनको कश्मीर के अकबर के नाम से जाना जाता है। ठीक है, चलिए आए अगले सवाल पर भाई। Who is known as the father of Dogri? Father of Dogri किनको कहा जाता है? यस बताइए, इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है भाई, आपको बताया मैंने। यस बोलिए। पंडित शिव कुमार शर्मा जी हैं, विजेंद्र नाथ कौल हैं, दीनू भाई पंत हैं या फिर रामनाथ शास्त्री जी हैं। तो इट्स यस, ऑप्शन डी हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर, रामनाथ शास्त्री जी। ठीक है, फादर ऑफ डोगरी इनको कहा जाता है। इन्होंने रिवाइवल और रिसर्जेंस किया था डोगरी लैंग्वेज का, काफी इंपॉर्टेंट रोल था। ये चीफ एडिटर थे Jammu and Kashmir cultural academy की, याद रखना ये, ठीक है। और इन्होंने एडिट की थी डोगरी डिक्शनरी डोगरी लैंग्वेज में। क्लियर। साहित्य अकेदमी अवार्ड इनको मिल चुका है और साहित्य, साहित्य अकेडमी फेलोशिप अवार्ड मिल चुका है। और जो साहित्य अकेडमी अवार्ड होता है आपका हाईएस्ट लिटरेरी ऑनर आपको देखने को मिलता है। तो it's option D, Ramnath Shastri, father of Dogri इनको कहा जाता है। चलिए आ जाए अगले सवाल पर भाई। Who was the first prime minister of Jammu and Kashmir? Yes, Sheikh Abdullah, Bakshi Ghulam Mohammad, Meher Chand या फिर करण सिंह। यस बताइए भाई, कौन है पहले prime minister of Jammu and Kashmir? पहले ये वही हैं भाई साहब, कौन वही? मेहरचंद महाजन पहले प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं ये। ओके, एंड थर्ड कौन रह चुके हैं ये? Yes, chief justice of India, that is supreme court के सीजीआई रह चुके हैं ये थर्ड वाले, याद रखिएगा। रेड क्लिफ कमीशन जो uh, इंडिया पाकिस्तान की लाइन का बंटवारा हुआ था उस टाइम कमीशन बैठी थी, आईएनसी की तरफ से इनको नॉमिनेट किया गया था मेहरचंद महाजन जी को। क्लियर है भाई साहब। अगर बात करें यहीं बख्शी गुलाम मोहम्मद, बख्शी गुलाम मोहम्मद जी की, तो ये कौन थे भाई साहब? ये आर्किटेक्ट ऑफ मॉडर्न हिस्ट्री कहा जाता है इनको। क्लियर है भाई। करण सिंह ये कौन है आपके? सन ऑफ महाराजा हरि सिंह। क्लियर। चलो आ जाएं अगले सवाल के ऊपर भाई साहब, question sixth. Yes, who is known as father of Kashmiri ghazal? Kashmiri ghazal के फादर किनको कहा जाता है?
महमूद गमी, दीनानाथ, नदीम, रसूल मीर, रहमान राही। यस, कौन है फादर ऑफ कश्मीर गजल? तो फादर ऑफ कश्मीर गजल किसको कहा जाता है भाई? आपके रसूल मीर साहब को, ठीक है। कश्मीर गजल किसको कहा जाता है भाई? रसूल मीर साहब को। इनको जॉन कीट्स ऑफ कश्मीर भी बोला जाता है, याद रखिएगा, John Keats of Kashmir. Clear. Kashmiri जो फेमस गजल हैं इनकी, पिंड पोशमाल, गंदे नई द्राइलू, ये इनकी ही फेमस गजल्स हैं, याद रखिएगा। आपकी पहली तो है रिंड रिंड पोशमाल और रिंड पोशमल, ओके, ये कुछ इनकी फेमस गजल हैं, याद रखिएगा। अगर मैं आपके साथ बात करूं भाई महमूद गमी जी की, महमूद गमी जी कौन थे? महमूद गमी जी हैं ये ये आपके प्रोमिनेंट पोएट हैं मिडिवल पीरियड के, ठीक है। इन्होंने ही इंट्रोड्यूस किया था पर्शियन फॉर्म्स को, ठीक है, जो गजल टाइप था कश्मीर लैंग्वेज में ट्रांसलेट करने का, वो इन्होंने ही किया था। तो इनको जमी ऑफ कश्मीर बोला जाता है, जमी, ओके, जमी ऑफ कश्मीर किसको कहा जाता है? महमूद गमी जी को। क्लियर है, याद रखिएगा। रहमान राही जी रह गए हैं भाई, रहमान राही जी की भी बात कर लेते हैं। रहमान राही जी कौन है? ये पहले कश्मीरी पोइट हैं और इनको साहित्य अकादमी अवार्ड भी मिल चुका है। किस आ, किसके लिए? नवरोज़ सभा के लिए, कब? 1961 में, ठीक है भाई साहब। और इंडिया का हाईएस्ट लिटरेरी अवार्ड जो होता है ज्ञानपीठ, वो भी इनको मिला है 2004 में। क्लियर है, याद रखिएगा। ये पहले कश्मीरी राइटर हैं जिन्होंने ज्ञानपीठ अवार्ड जीता था। कौन? रहमान राही साहब। क्लियर। चलो आ जाओ भाई अगले सवाल के ऊपर। क्वेश्चन सिक्स क्या पूछ रहा है आपसे? Rabindranath Tagore called whom the Wordsworth of Kashmir. ठीक है, ये कश्मीर है भाई, okay, word Wordsworth of Kashmir किसको कहा था ये आपके रविंद्रनाथ टैगोर साहब ने। यस, बोलिए। ऑप्शन वन रहमान राही जी को, रसूल मीर जी को, गुलाम अहमद महजूर जी को, या फिर अब्दुल अहद आजाद जी को। तो ये किसको कहा था भाई? गुलाम मोहम्मद महजूर जी को कहा था। गुलाम मोहम्मद महजूर जी हैं ये आपके कौन है भाई साहब? एक नामी ग्रामी पोइट हैं ये। क्लियर है भाई, कौन है? पोइट हैं ये, ठीक है भाई साहब। और ये अगर प्रोफेशन से देखा जाए तो ये एक पटवारी थे, याद रखिएगा। कौन थे? पटवारी थे बाई प्रोफेशन, ठीक है। रविंद्रनाथ टैगोर जी इनकी पोइट्री से काफी इंप्रेस थे और इनको बोला था the Wordsworth of Kashmir, ठीक है भाई साहब। और इनको ही father of Kashmir, father of Kashmiri language कहा जाता है। क्लियर, याद रखिएगा, फादर ऑफ कश्मीरी लैंग्वेज कौन? गुलाब अहमद महजूर, गुलाम अहमद महजूर। क्लियर है भाई साहब, ठीक है भाई, ओके। उन्नीस सौ अठारह में, कब? 1918 में इनकी कश्मीरी फर्स्ट पोएम आई थी, जिन जिसका क्या नाम था? वंता हे वैसे, वंता है वैसे। अगर मेरी प्रोनाउंसिएशन थोड़ी सी गलत हो तो भाई साहब माफ़ कीजिएगा, कश्मीरी मुझे नहीं आती, दैट्स वाई। क्लियर। चलो आ जाएं अगले सवाल के ऊपर भाई, question seventh, the poet whose poetry is the form of वक्स। इनमें से कौन से पोइट हैं जिनकी पोइट्री वक्स की फॉर्म में होती थी? यस बताइए, वक्स की फॉर्म में महजूर, हब्बा खातून, लाल डेड या नंद ऋषि? यस यस बताओ। तो यस इट्स ऑप्शन सी भाई, लाल डेड। ठीक है भाई, जिनको आप लल्ला लल्ला योगेश्वरी भी कहते हो, मदर लल्ला भी कहते हो, लालेश्वरी भी कहते हो। ठीक है भाई साहब, याद रखिएगा। इनका जो जन्म हुआ वो कहाँ हुआ? पंद्रेठन। ओके, पंतरेठन में हुआ, जो कश्मीरी पंडित फैमिली में से ये बिलोंग करती थी। ठीक है भाई साहब, ये गॉड शिवा की डिवोटी थी, याद रखिएगा आप, गॉड शिवा की डिवोटी थी, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना है। तो लाल डेड हो जाएगा आपका आ, सही आंसर भाई साहब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन एट देखिए, who is the first winner of Sahitya Akademi award for Kashmiri language? Yes बताओ भाई, क्वेश्चन एट्थ, क्वेश्चन एट में क्या पूछा है, पहले विजेता कौन थे साहित्य अकादमी अवार्ड जो कश्मीरी लैंग्वेज में था? रामनाथ शास्त्री जी, महजूर जी, रसूल मीर जी या जिंदा कोल जी? यस इट्स पंडित जिंदा कोल साहब। ओके, क्वेश्चन एट्थ, पंडित जिंदा कोल साहब, इनको आप लोग आ, मास्टर जी जिंदा कोल भी बोलते हैं, मास्टर जी जिंदा कोल भी बोला जाता है। ये पहले विनर थे साहित्य अकादमी अवार्ड के कश्मीरी लैंग्वेज में। इनको कब मिला था भाई ये? तो ये मिला था आपको 1956 में, याद रखिएगा 1956 में मिला था। ठीक है, ओके, चलिए आ जाए भाई क्वेश्चन नाइन पर। Who founded the political party All Jammu and Kashmir Muslim Conference for the rights of the Muslim in 1932? Yes भाई साहब, ये क्वेश्चन मुझे लग नहीं रहा कि मुझे आंसर इसका बताना चाहिए। इसका क्वेश्चन तो आई थिंक सो कि आप लोगों को ही बताना चाहिए भाई कमेंट सेक्शन में। ठीक है, तो चलो ये मौका मैंने आपको दिया। क्वेश्चन नाइन्थ, ठीक है, कमेंट सेक्शन में आपने ऐसे करना है क्वेश्चन नाइन, आगे आपका जो आंसर होगा ए बी सी डी जो भी है आप लोग आंसर कमेंट कर दीजिएगा। क्लियर है? चलो नेक्स्ट आ जाओ क्वेश्चन टेंथ। टेंथ में आपसे पूछा गया है first Jammu and Kashmir cricketer to represent India in international cricket, Rasikh Salam, Mithun Manhas, Parvez Rasool या इनमें से कोई नहीं। तो आपको पता है भाई, अभी हम लोगों ने इनके बारे में बात की थी, that is Parvez Rasool. Clear है? चलिए आए क्वेश्चन इलेवन पर। Who was the first Muslim saint of Kashmir to assume the title of Rishi? कौन से पहले आ, ये मुस्लिम सेंट थे जिनको टाइटल ऋषि का मिला था? यस भाई बताइए कौन थे ये?
शेख नूरुद्दीन वली, जैनुल आबिदीन या बुलबुल शाह या इनमें से कोई भी नहीं। तो भाई ये आपके पास थे शेख नूरुद्दीन वली। क्लियर, शेख नूरुद्दीन वली जी ये आपके पहले ऋषि थे जो कश्मीर के, जिनको टाइटल ऋषि का मिला था। ठीक है, क्वेश्चन ट्वेल्व पे आ जाओ। Who become the first CM of Jammu and Kashmir when the position of prime minister was renounced as CM in erstwhile state of Jammu and Kashmir. ठीक है भाई साहब, इनने बोला है जब पीएम की पोजीशन खत्म हो गई और सीएम का दौर शुरू हुआ जम्मू एंड कश्मीर में, तो पहले सीएम कौन थे, ये आपसे यहाँ पे पूछा गया है। यस, तो जम्मू एंड कश्मीर की स्टेट में जो सिक्स्थ अमेंडमेंट हुई, कौन सी, याद रखिएगा सिक्स्थ अमेंडमेंट, ये जम्मू एंड कश्मीर के कॉन्स्टिट्यूशन की बात हो रही है। ठीक है, इस अमेंडमेंट को आ, कब फोर्स में लाया गया भाई? सिक्स्थ जून 1965, ओके 1965 को। ठीक है, इसमें क्या बोला गया, पीएम की पोस्ट गई अब सब भाई साहब, अब से सीएम आएगा। क्लियर, तो पीएम उस समय कौन थे आपके? गुलाम मोहम्मद सादिक जी। क्लियर, याद रखिएगा गुलाम मोहम्मद सादिक जी पीएम की पोस्ट पे, तो इनको ही सीएम बना दिया गया था। तो पहले सीएम कौन थे? गुलाम मोहम्मद सादिक। क्लियर है भाई साहब, याद रहेगा। चलो अब चलते हैं अगले सवाल के ऊपर। क्वेश्चन थर्टीन, who become, same ही क्वेश्चन रिपीट हो गया भाई, कोई मसला नहीं है, चलिए आ जाइए। Yes, who is known as iron lady of Kashmir, one of the most important question भाई। आयरन लेडी ऑफ कश्मीर किसको कहा जाता है? इंदिरा गांधी, परवीना अयंगर, अर्नीमल या फिर इनमें से कोई भी नहीं। Yes, iron lady of Kashmir Parveena Ahangar ji को बोला जाता है। ठीक है भाई साहब, ये कौन है? ये एक ह्यूमन राइट Activist हैं। ओके, ह्यूमन राइट Activist आपको ये देखने को मिलते हैं। ठीक है, इनकी एक एसोसिएशन है जिसका नाम आपको याद रखना है एपीडीपी। ठीक है, एपीडीपी का मतलब क्या है sir? Association of parents of disappeared persons. ठीक है भाई साहब, याद रखिएगा ये नाम, क्लियर है, क्योंकि इनको जो है यूएन का बैकअप है, ये ऑर्गेनाइजेशन जो है ये यूएन के बैकअप से चलती है और ये Nobel peace prize, okay, Nobel peace prize के लिए नॉमिनेट किए गई थी 2015 के लिए। ठीक है, 2015 में नॉमिनेट किया गया था। और नॉर्वे का जो एक राफ्टा प्राइज आता है, ओके, राफ्टो प्राइज, ये ये जीत चुके हैं कब भाई साहब? 2017 में। क्लियर, तो इसलिए ये भाई साहब काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और भी काफ़ी ज़्यादा अवार्ड्स हैं जो आप लोगों को भी इंस्पायर करेंगे, देख के इनके बारे में पढ़ लीजिएगा एक बार जाके कि ये कौन है आयरन लेडी ऑफ कश्मीर। ठीक है भाई, चलो अब आते हैं लास्ट क्वेश्चन पे। लास्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, who is known as the almost Kashmiri? Option A Pran Kishore Kaul, Dinanath Wali, Ghulam Rasool Santosh या फिर स्वामी लक्ष्मण जू। ठीक है भाई साहब, ये क्वेश्चन फिफ्टींथ का आंसर आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। क्लियर, चलो लेते हैं अब आपसे अलविदा, मिलेंगे अगली क्लास में। डेली रात नौ बजे आ जाया करना, आपसे आपकी रोज प्रैक्टिस होगी। हर एक जीएस का कोई भी पोर्शन हो वो आपको यहाँ पे रिवाइज कराया जाएगा। इंग्लिश के भी एमसीक्यू सीरीज में जल्दी ही स्टार्ट करने वाला हूँ। हिस्ट्री आपकी कवर करवा चुका हूँ भाई। उसके बाद कंप्यूटर मैंने स्टार्ट कराया था, कंप्यूटर के भी ऑलमोस्ट टेन जो लेक्चर्स हैं मैं ऑलरेडी करवा चुका हूँ। अगर नहीं देखें तो प्लेलिस्ट जाके चेकआउट करिए और पढ़िए भाई। का एक ही महीना आपके पास रहा है आपके एग्जाम के लिए, तो जम के मेहनत कीजिए। तो हम तो मिलते रहेंगे भाई साहब क्लास में, ठीक है। तो मिलेंगे अब कल। तो फिलहाल अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब दबा दीजिएगा, साथ में ये जो बेल आइकन है इस पर भी थोड़ा सा प्रेस कर देना ताकि कोई भी वीडियो आए तो आपको पता चल जाए। तो बाकी ये मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, यहाँ पे भी आप चेकआउट कर सकते हैं। अगर पसंद आए आपको तो ज्वाइन कर लीजिएगा, बाकी आपकी मर्जी है साहब, ठीक है। तो चलो तब तक आप पढ़ते रहें, खुश रहें। God bless you, keep learning, keep sharing.